नमस्कार दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि यदि आपके पास एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी है तो आप अपने Android Mobile को इस टीवी के Remote की तरह प्रयोग कर सकते हैं। क्या हो कि हमारा या आपका एंड्रॉयड टीवी का Remote ख़राब हो जाए, खो जाए, मिल न रहा हो, बच्चे ने तोड़ दिया हो, पानी से भिगो दिया हो, या फिर Remote की बैटरी ही ख़त्म हो जाए, या फिर ऐसी हालत हो।
भाई टीवी का Remote की है? ओ हेलो भगवान, टीवी का Remote बता दे, तेरे तब बूझू हूं मैं।
तो खबरदार Remote बूझ लिया तो चलिया जी आड़े से, दो घड़ी मैंने मूंगफली खा लेने दे।
भाई मेरे तो गलती होगी, मैं अपने आप ढूंढ लूंगा Remote.
ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? नया Remote खरीदना महंगा सौदा साबित हो सकता है। इस स्थिति में आप यदि चाहें तो अपने Android Mobile को ही टीवी के Remote की तरह प्रयोग कर सकते हैं। बस आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा। इसकी बस एक ही शर्त है कि आपका Android Mobile और आपका एंड्रॉयड टीवी दोनों एक ही वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट होने चाहिए। इसके लिए हमें क्या करना होगा, आइए देखते हैं। अपने मोबाइल के गूगल ऐप स्टोर में जाएं और वहां पर सर्च करें Android TV Remote. आपको बहुत सारे विकल्प दिखाई देंगे। आप इसमें से गूगल का यह ऐप अपने Android Mobile में इंस्टॉल कर सकते हैं, या यदि आप चाहें तो इनोवेशन लैब कंपनी का यह ऐप भी अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि टीवी के Remote की ही तरह काम करेगा। हमने ये दोनों ऐप ही अपने Android Mobile में इंस्टॉल कर लिए हैं। हमने गूगल के Android TV Remote को चालू कर दिया है और आइए देखते हैं आगे क्या होता है। हमें अपने Android Mobile को टीवी के Remote की तरह प्रयोग करने से पहले उसे टीवी के साथ पेयर करना होगा, जिसके लिए हमें टीवी में दिए गए कोड को मोबाइल में डालना होगा। उसके बाद हमारा टीवी मोबाइल के साथ पेयर हो जाएगा और इसके बाद हम अपने मोबाइल को टीवी के Remote की तरह प्रयोग कर पाएंगे। और लीजिए, अब हमारा Android Mobile हमारे Nokia तैंतालीस inch ultra H D smart T V का Remote बन गया है। और लीजिए, अब हम इसकी मदद से यूट्यूब पर आ गए हैं।
आने वाले रुक जा कोई दम, रास्ता घेरे हैं बाहर लाखों गम।
अब हम अपने इस Android TV Remote की मदद से पेन ड्राइव के डाटा को एक्सेस करके देखते हैं कि वह चल रहा है कि नहीं। आइए दूसरी पेन ड्राइव को एक्सेस करते हैं।
इस प्रकार आप अपने Android TV remote app की मदद से अपने एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी के हर ऐप को नियंत्रित कर सकते हैं। गूगल के इस ऐप में आपको टीवी का वॉल्यूम कंट्रोल करने के लिए मोबाइल के वॉल्यूम कंट्रोल स्विच का ही प्रयोग करना होगा। इस ऐप में एक बहुत बड़ी कमी है कि इसमें टीवी को ऑन या ऑफ करने के लिए कोई भी बटन नहीं दिया गया है। आइए अब वॉइस कंट्रोल की मदद से यूट्यूब पर कुछ गाने खोजकर देखते हैं। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी,
मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरे कर्म फूट गए।
छोरी जेल करावेगी। दोस्तों आइए अब इनोवेशन लैब के ऐप को भी चेक करके देखते हैं कि वह कैसा काम कर रहा है। गूगल के Android TV remote की तरह ही हमें इसे भी पेयर करना होगा और ये लीजिए हमारा रिमोट चालू हो गया है। आइए अब इस ऐप की भी टेस्टिंग करके देखते हैं कि यह कैसा काम कर रहा है। और दोस्तों गूगल ऐप की तरह ही यह ऐप भी बहुत अच्छे ढंग से काम कर रहा है। इस ऐप का प्रयोग करने में हमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत पेश नहीं आई। टीवी के रिमोट की तरह प्रयोग करते हुए हमने लगभग लगभग इसके हर फंक्शन की जांच की और इसे सही पाया। आप भी इन दोनों Android TV remote apps में से किसी एक ऐप को डाउनलोड करके अपने Android Mobile को रिमोट की तरह प्रयोग कर सकते हैं। इनोवेशन लैब के इस Android TV remote app में टीवी को ऑफ करने की सुविधा भी दी गई है, जो कि गूगल के Android TV remote app में उपलब्ध नहीं है। हालांकि आप टीवी को इससे ऑन नहीं कर सकते। टीवी को ऑन करने के लिए आपको टीवी के पीछे लगे हुए इस बटन का प्रयोग ही करना होगा। इसके अलावा इस ऐप में वॉल्यूम को घटाने या बढ़ाने का स्विच स्क्रीन पर ही दिया गया है और आपको मोबाइल के वॉल्यूम स्विच को दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों आइए अब यूट्यूब पर कुछ वॉइस सर्च करके देखते हैं कि इस ऐप के ज़रिए हमारी परफॉर्मेंस कैसी है। जाने मन जाने मन तेरे दो नयन।
फिल्मी गाने के नए वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें।
ओ जाने मन जाने मन दे दो।
चस्का चस्का चस्का।
बई चस्का बई चस्का ओ चस्का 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 नो चस्का जो जीदा।
दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और शायद आपके काम भी आए। यदि आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।